नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। Bihar board बारहवीं का परीक्षा परिणाम जारी, सतासी दशमलव दो एक प्रतिशत विद्यार्थी पास। Bihar police अब एडवांस हथियारों का करेगी प्रयोग। एक अप्रैल से टोल टैक्स में होगा इजाफा। होली के बाद स्पेशल ट्रेनों से काम पर जाने में होगी आसानी। आईपीएल 2024 के पहले मैच में सीएसके ने आरसीबी को छह विकेट से रौंदा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar board बारहवीं का परीक्षा परिणाम जारी, सतासी दशमलव दो एक प्रतिशत विद्यार्थी पास। Bihar board बारहवीं का परीक्षा परिणाम जारी हो गया है और इसमें सतासी दशमलव दो एक प्रतिशत विद्यार्थी पास हुए हैं। Bihar board के अध्यक्ष ने परीक्षा के परिणामों की घोषणा की है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के सभागार से प्रेस वार्ता का आयोजन हुआ और मालूम हो कि सिवान जिले के Mrityunjay Kumar topper है। ये science के topper है। कॉमर्स में Sheikhpura की Priya Kumari और Arts में Tushar Kumar topper बने हैं। आपको बता दें कि पासिंग का प्रतिशत पिछली बार से इस बार बेहतर है। छात्र और छात्राएं परीक्षा परिणाम को website secondary dot Bihar board online dot com पर चेक कर सकते हैं। एक फरवरी से बारह फरवरी तक परीक्षा का आयोजन किया गया था और अब परिणाम की घोषणा हो गई है। इसमें नवासी दशमलव सात एक प्रतिशत लड़कियां सफल है, जबकि लड़कों की संख्या का प्रतिशत छियासी दशमलव सात तीन है। अगर आप इंटर के परीक्षार्थी हैं तो अपना अंक हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में जरूर बताएं। Bihar police अब एडवांस हथियारों का करेगी उपयोग। Bihar police अब एडवांस हथियारों का उपयोग करेगी। होली और लोकसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक पार्टियों के साथ ही पुलिस भी एक्टिव मोड में काम कर रही है। अवैध कारोबार और शराब तस्करी आदि पर रोक लगाने के लिए पुलिस रणनीति बना रही है। वहीं Bihar police ने अपराध और साथ ही अपराधियों पर लगाम लगाने के लिए अब आधुनिक हथियारों का उपयोग करने का प्लान तैयार किया है। पटना के दीघा के समीप नकटा दियारे में पुलिस की टीम को अश्रु गैस छोड़कर ट्रेनिंग दी गई और इस दौरान सिटी एसपी पश्चिमी अभिनव धीमान, ग्रामीण एसपी रोशन कुमार के साथ ही डीएसपी और दीघा थानाध्यक्ष मौजूद रहे। एक अप्रैल से टोल टैक्स में होगा इजाफा। राष्ट्रीय राजमार्ग पर एक अप्रैल से टोल टैक्स में बढ़ोतरी होने जा रही है। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने इस संबंध में सूचना जारी की है। एक अप्रैल से नई दरों पर टोल टैक्स वसूला जाएगा। उसका मतलब यह है कि लोगों को अब पहले की अपेक्षा अधिक रुपए का टोल टैक्स के रूप में भुगतान करना होगा। बिहार के मुजफ्फरपुर, बरौनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, पूर्णिया, मुजफ्फरपुर, सोनवर्षा और मुजफ्फरपुर मोतिहारी रूट पर बढ़ी हुई दर जारी की जा चुकी है। इसके अनुसार थोक मूल्य सूचकांक के आधार पर पूरे सूबे में टोल टैक्स में दो दशमलव छह फीसदी की बढ़ोतरी हुई है और इसके तहत सभी टोल प्लाजा पर पांच से बीस रुपए की बढ़ोतरी की जा रही है।
सुपौल पुल हादसे की जांच हुई शुरू। सुपौल में देश के सबसे बड़े निर्माणाधीन बड़े बकौर भेजा पुल हादसे की जांच शुरू हो गई है। तीन सदस्यीय टीम घटनास्थल पर पहुंची और हादसे की जांच शुरू कर दी है। इस दौरान टीम के साथ जिलाधिकारी कौशल कुमार समेत अन्य अधिकारी मौजूद रहे। मालूम हो कि बीते दिन पुल का गार्डर अचानक नीचे गिर गया और इस हादसे में एक मजदूर की जान चली गई थी, जबकि अन्य मजदूर घायल हुए थे। इन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया और इसके बाद विभाग ने जांच के आदेश दिए। वहीं अब मामले की जांच शुरू कर दी गई है और इसके बाद पूरी घटना का खुलासा किया जाएगा। होली के बाद स्पेशल ट्रेनों से काम पर जाने में होगी आसानी। होली को लेकर रेलवे की ओर से स्पेशल ट्रेनें चलाई जा रही है। वहीं होली के बाद इन ट्रेनों में सीट उपलब्ध है। इसमें सीटों को बुक कराकर आप अपने सफर को और आसान बना सकते हैं। वहीं ट्रेनों में टिकट बुकिंग से पहले सीटों की उपलब्धता की जानकारी होना जरूरी है। न्यूज लिखे जाने तक गाड़ी संख्या शून्य पाँच दो नौ तीन मुजफ्फरपुर सिकंदरा स्पेशल में छब्बीस मार्च को टू एसी में तैतालीस, थ्री एसी में करीब 225, थ्री इकोनॉमी में करीब एक सीट उपलब्ध है। इसी ट्रेन में 2 अप्रैल को टू एसी में बावन और थ्री एसी इकोनॉमी में 123 सीटें और एसी इकोनॉमी में एक सौ तिरपन सीट उपलब्ध है। पटना आनंद विहार स्पेशल में 31 मार्च को 120 से अधिक सीट है। वहीं दानापुर एलटीटी स्पेशल में 31 मार्च को फर्स्ट एसी में 10 जबकि थ्री एसी में 442 सीट है। मुजफ्फरपुर में एक वाहन से सैकड़ों लीटर शराब जब्त। बिहार में पुलिस शराब के खिलाफ अभियान चला रही है। इसी कड़ी में मुजफ्फरपुर पुलिस ने मनियारी थाना क्षेत्र से गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई की है। जिले के रतनौली चौक के पास से छापेमारी कर एक लग्जरी वाहन से सैकड़ों लीटर शराब की बरामदगी हुई है। हालांकि इस दौरान शराब के तस्कर वाहन को छोड़कर फरार होने में सफल रहे। जानकारी के अनुसार पुलिस ने 133 लीटर शराब को बरामद किया। शराब तस्करों की गिरफ्तारी के लिए एफआईआर दर्ज कर कार्रवाई की जा रही है। Bihar board बारहवीं में इस तरीके से फेल परीक्षार्थी भी हो सकेंगे पास। Bihar board के बारहवीं में फेल परीक्षार्थी भी पास हो सकेंगे। मालूम हो कि तेरह लाख से अधिक स्टूडेंट्स ने बारहवीं की परीक्षा दी थी और उसके बाद परीक्षा परिणाम की घोषणा हो चुकी है और फेल होने वाले छात्र और छात्राओं के पास दो अन्य विकल्प होंगे। इस कारण असफल परीक्षार्थियों को परेशान होने की जरूरत नहीं है, वो दो सुविधाओं का लाभ उठा सकते हैं। फेल होने वाले छात्र व छात्राओं को कॉपियों का पुनर्मूल्यांकन करवाने का विकल्प मिलता है। चेकिंग में गड़बड़ी की आशंका होने पर उसे सुधरवाया जा सकता है। इसके लिए शुल्क का भुगतान करना होगा। आपको बता दें कि बीएसईबी की आधिकारिक वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन करना होगा। मालूम हो कि बारहवीं के एग्जाम में पास होने के लिए 33 प्रतिशत अंक जरूरी है। वहीं फेल हो जाने पर कंपार्टमेंटल की परीक्षा देने का भी विकल्प होता है। इसमें छात्रों के पास पास होने का मौका होता है।
प्रशांत किशोर की पार्टी जन सुराज निर्वाचन आयोग में हुई रजिस्टर्ड। प्रशांत किशोर की पार्टी जन सुराज निर्वाचन आयोग में रजिस्टर्ड हो गई है। लोकसभा चुनाव की घोषणा के बाद आयोग में तेज़ी से नए दलों का निबंधन किया जा रहा है। ऐसे में जन सुराज पार्टी का भी रजिस्ट्रेशन कर दिया गया है पैच। ऐसे में जन सुराज पार्टी का रजिस्ट्रेशन हो गया है। बिहार की 40 लोकसभा सीट के लिए जन सुराज का निबंधन हुआ है। मुक्त चुनाव चिन्हों में इसे सेब चुनाव चिन्ह दिया गया है। इस तरह से प्रशांत किशोर की पार्टी को चुनाव आयोग से मान्यता प्राप्त हो गई है। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव में रजिस्टर्ड राजनीतिक दलों को आवंटित चुनाव चिन्हों की सूची जारी हो चुकी है। हालाँकि इस पर अभी प्रशांत किशोर की ओर से कोई आधिकारिक बयान नहीं दिया गया है। यूडाइस पोर्टल पर अपडेट नहीं करने पर स्कूलों की मान्यता होगी रद्द। यूडाइस पोर्टल पर अपडेट नहीं करने पर स्कूलों की मान्यता रद्द कर दी जाएगी। इसी, इसी कड़ी में पटना ज़िले में 80 प्रतिशत स्कूलों ने यूडाइस पोर्टल पर डेटा को अपडेट कर दिया है। जानकारी के अनुसार बाईस स्कूलों ने डेटा को अपडेट किया है, जबकि सत्रह स्कूलों ने विद्यार्थी और शिक्षकों के प्रोफ़ाइल को अपडेट नहीं किया है। मालूम हो कि पोर्टल पर निजी, सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों को डिटेल भरना ज़रूरी है। स्कूलों की ओर से डिटेल भरी जाती है, पानी व शौचालय आदि की व्यवस्था की भी जानकारी देनी होती है और इसके लिए 20 मार्च का समय दिया गया था। जमुई से राजद प्रत्याशी अर्चना रविदास के खिलाफ केस दर्ज। जमुई से राजद की प्रत्याशी अर्चना रविदास के खिलाफ केस दर्ज हुआ है। मालूम हो कि देश भर में आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर आदर्श आचार संहिता लागू है। ऐसे में राजनीतिक दल और प्रत्याशियों को नियम कायदों का पालन करना ज़रूरी है और इसी कड़ी में महागठबंधन की ओर से आरजेडी प्रत्याशी अर्चना रविदास पर सिकंदरा थाने में आचार संहिता उल्लंघन मामले में केस दर्ज हुआ है और उनके साथ ही इनके समर्थकों के खिलाफ भी केस दर्ज किया गया है। दरअसल अर्चना रविदास पर जिला प्रशासन की अनुमति के बगैर ही काफ़ी संख्या में भीड़ जुटाने, प्रचार प्रसार करने के मामले में कार्रवाई की गई है। सीएम नीतीश कुमार ने जदयू सांसदों से की मुलाकात। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जदयू के सांसदों से मुलाकात की है। इस दौरान इन्होंने सभी को टास्क भी दिया है। मालूम हो कि लोकसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा हो चुकी है। ऐसे में सभी पार्टियाँ अपनी अपनी तैयारियों को अंतिम रूप दे रही है। सांसदों से मुलाकात के बाद सीएम नीतीश कुमार ने कहा है कि एनडीए के प्रत्याशी के रूप में मजबूती से चुनाव लड़ना है और बिहार को 40 की 40 लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज करनी है। बिहार में हुए विकास कार्यों को लोगों को बताना है। मालूम हो कि जदयू को 16 सीटें मिली है। इसमें भागलपुर, जहानाबाद, सुपौल, वाल्मीकि नगर, मधेपुरा, गोपालगंज, कटिहार, बांका, नालंदा, सिवान, मुंगेर, झंझारपुर, पूर्णिया, सीतामढ़ी, किशनगंज और शिवहर शामिल है।
बिहार के पिछड़ेपन को लेकर पप्पू यादव ने दिया बयान। बिहार के पिछड़ेपन को लेकर कांग्रेस नेता पप्पू यादव ने एबीपी न्यूज के एक कार्यक्रम नाश्ते पर नेताजी में बयान दिया है। साथ ही उन्होंने भाजपा पर जमकर निशाना साधा है। बिहार के पिछड़ेपन को लेकर पप्पू यादव ने कहा है कि बिहार, उड़ीसा, बंगाल, झारखंड सभी पहले एक थे और उसके बाद बिहार राजनीति का हिस्सा बनते गया। कश्मीर को पॉलिटिकल सॉल्यूशन चाहिए तो उसे इकोनॉमिकल सॉल्यूशन मिलता है, वहीं बिहार को इकोनॉमिकल सॉल्यूशन चाहिए तो इसे पॉलिटिकल सॉल्यूशन दिया जाता है। नरेंद्र मोदी पर निशाना साधते हुए पप्पू यादव ने कहा है कि स्टेट पॉलिटिक्स अलग होती है और नरेंद्र मोदी की पॉलिटिक्स अलग है। अयोध्या में रामलला के दर्शन करने के बाद नामांकन करेंगे जीतन राम मांझी। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी अयोध्या में रामलला के दर्शन करने के बाद लोकसभा चुनाव के लिए नामांकन करेंगे। मालूम हो कि लोकसभा चुनाव को लेकर सीटों का फॉर्मूला तय हो चुका है। ऐसे में हम पार्टी के प्रमुख जीतन राम मांझी गया की लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ सकते हैं। चुनाव को लेकर नामांकन दाखिल करने से पहले वो आज अयोध्या में भगवान श्री राम के दर्शन करेंगे और उसके बाद 28 मार्च से गया लोकसभा सीट के लिए नामांकन करेंगे। जीतन राम मांझी ने कहा है कि अयोध्या में रामलला के विराजमान हो जाने के बाद ये एक अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक स्थल बन चुका है। यहाँ लाखों लोगों को रोजगार मिल रहा है। अशोक महतो की पत्नी लोकसभा का लड़ेगी चुनाव, कहा राजनीति में आने की नहीं थी प्लानिंग। अशोक महतो की पत्नी अनीता देवी को राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव ने सिंबल दिया है। वो लोकसभा का चुनाव लड़ेंगी। इसके बाद उन्होंने कहा है कि राजनीति में आने की उनकी कोई प्लानिंग नहीं थी। दरअसल उन्होंने दैनिक भास्कर को दिए गए एक इंटरव्यू में कहा कि शादी भले ही अचानक हुई हो, लेकिन ये पूरी तरह से पारिवारिक है। समाज और परिवार ने इस रिश्ते को तय किया है। मैं मुंगेर की बेटी हूँ, कुर्मी धानुक समाज से आती हूँ और निगेटिविटी को खत्म करने का हर संभव प्रयास करती हूँ। ईमानदारी की पॉलिटिक्स करूंगी, सामाजिक न्याय के लिए लड़ूंगी, पिछड़े और गरीब लोगों के लिए संघर्ष करूंगी। आईपीएल 2024 के पहले मुकाबले में सीएसके ने आरसीबी को छह विकेट से रौंदा। आईपीएल 2024 में सीएसके ने शानदार आगाज किया है। सीएसके ने आरसीबी को छह विकेट से हरा दिया। इस दौरान सीएसके के कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ ने कप्तानी के डेब्यू में विजयी आगाज किया और उसके बाद उन्होंने मैच के टर्निंग पॉइंट का खुलासा किया। उन्होंने बताया कि शुरुआत से ही हमने नियंत्रण रखा था, दो तीन ओवर में परेशानी आई, लेकिन स्पिनर्स के आ जाने के बाद हमारे पास पूरा नियंत्रण वापस आ चुका था। कप्तान ने यह भी कहा है कि आरसीबी ने दमदार वापसी किया था। ऋतुराज गायकवाड़ ने जानकारी दी है कि जल्दी जल्दी आरसीबी ने प्रमुख बल्लेबाजों के विकेट गंवाए, इस कारण ही बाजी पलट गई। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है पवन सिंह, उमेश श्रीदेव, नवल किशोर झा, मोहम्मद शकीर हुसैन, सादुल्ला पालवी, पवन सिंह, दिलीप मिस्त्री, अजय कुमार मिश्रा, गोनर शर्मा, संतोष कुमार, अखिलेश मंडल, शंकर कुमार, कुलदीप कुमार, अनुज कुमार, सरोज मंडल, राकेश मिश्रा, कृष्णा कुमार, बाबूलाल मरांडी, नौशाद राजा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है आपके अनुसार कोलकाता नाइट राइडर्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच होने वाले आज के आईपीएल मुकाबले में किसकी जीत हो सकती है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूले। धन्यवाद।